अभी कल मत्यपर्देश के मुख्य चुनाव अधिकारी जब पत्रकारों को एक मशीन की डिमोंस्ट्रेशन दे रहे थे तो उसमें देखा कि एक नंबर पर बीजेपी था जब एक नंबर दबाया तो जो बीडी पैट मशीन है जिसमें से स्लिप निकलती है उसमें कमल का निशान आया ठीक है फिर चार नंबर दबाया चार नंबर कॉंग्रेस का था उसमें जो चिप निकली वो भी कमल की निकली तो मतलब जो भी बटम मशीन में दबा रहे थे सारे कमल का निशान आ रहा था हम बार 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 यह कह रहे हैं कि यह जो मशीने हैं इनके साथ छेड़ छाड़ की जा रही है और बहुत बड़े स्कर के उपर की जा रही है कल का ये जो इंसिडेंट है ये एक तरह से रौंगते खड़े कर देता है कि क्या इस देश के अंदर अब चुनाब निश्पक्ष हो रहे हैं अब लोग वोट डाल रहे हैं कि मशीने वोट डाल रही है और ये कोई अकेला इंसिडेंट नहीं है इसके पहले अभी असाम में चुना हुए थे वहाँ पे एक मशीन निकली कोई भी बटन दबाओ बीजेपी को वोट जा रहा था उसके पहले दिल्ली कैंटी में चुना हुए थे यहाँ पे और उसमें एक मशीन निकली कोई भी बिटन डबाओ विझेपी को वोट जा रहा था the अब अगर हम ये कहें कि भई मशीन खराब होगया की तो कोई खराबी कभी कोई मशीन कॉंगरेस के लिए भी कोई मशिन समाजवाथी, पारटी लिए भी तो खराब वो ति सारी मशिन इत्थ खराब और यह तो फीजद की नहीं क्यों खराब हो रही है तो इसका इंजिनियर हूँ, बोड़ी बहुत ये टेक्निकल समझता हूँ, मशीन जब भी किसी तरीके से भेव करती है, तो अंदर उसके अंदर कुछ ना कुछ होता है, तो या तो हाडवेर की प्राबलम है, या सौफ्ट्वेर की प्राबलम है, तो इसका मतलब अंदर मशीन के अंदर टेंपरिंग की गई, भई मशीन को क्या पता, बीजेपी कौन है, कौन है, मशीन अगर सारी वोट बीजेपी को दे रही है, तो इसका मतलब कि मशीन के अंदर सौफ्ट्वेर बदला गया है, तो जो इलेक्शन कमिशन कहता है, कि हमारी मशीन टेंपर नहीं हो सकती, हमारी च को वोट पड़ेगा इसका मतलब यह अच्छा दूसरी चीज यह खड़ किसी भी चुनाओ के पहले पॉलिटिकल पार्टियों को बुलाते हैं उनके सामने 20-25 मशीने रख देते हैं कहते चक कर लो वो बिचारे मशीने आदा पॉना घंदा चेक करते हैं उसमें से एक मशीन नि दिल्ली दिल्ली के अंदर अब 12,000 मशीने यूज होने वाली हैं कोई 12,000 मशीनों के चकिंग थोड़ी करता है तो अगर एक मशीन गड़बड निकली इससे शक पैदा होता है कि दूसरी मशीने भी गड़बड होंगी तो जब जब एक मशीन गड़बड निकलती हैं यह उस असाम के अंदर मशीन कोई भी बटन दवाओ अगर उस पे जा रहा था आपने मशीन खोल के चेकिंग करीब है इसका सौफटेर तो नहीं बदल गया उन्होंने कोई चेकिंग नहीं करी कल मध्यपरदेश के अंदर हुआ और बारा है कोई बडल जा रहा है और पिछले कुछ दिनों के अंदर तो इतनी सारी घटनाए घटी है इंटने की मशीने इसे हो जाएगा कि कोई भी वोट ढले कोई किसी को भी वोट ढले बीजेपी वाले जीतेंगे, बीजेपी वालों की सरकार बनेगी, कमल का इपूल की चड़ में से, कमल का इजूर निकलेगा, इवियम के की चड़ में से. पेपर ट्रेल दुबारा इस देश के नदर लागू किया जाए, और पहली चीज तो ये की जाए, पहली चीज तो ये की जाए, कि ये जो तीन घटनाएं, इनकी टेकनिकल जाच हो और ये बताएं, कि सॉफ्ट्वेर में क्या कोडिंग में गड़बड की गई थी, और अगर सॉफ्ट्रे बदला जा सकता है, तो इसका मतलब इलेक्शन कमिशन जो कह रहा था, कि भई, रीडेबल नहीं है चिप, उसको पढ़ा नहीं जा सकता, उसको पढ़ा भी जा सकता है, राइटेबल भी है चिप, रीडेबल भी है चिप, और धोखा हो रहा है देश के साथ, तो